सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है और उसके अंदर आपको प्रॉब्लम आती है, आपके नेटवर्क्स वगैरह जो है वो शो नहीं होते हैं, जैसे टावर्स ऊपर की तरफ आ रहे हैं मेरे सिम के अंदर, अगर आपके टावर्स नहीं आ रहे हैं, नेटवर्क्स में प्रॉब्लम आ रही है, नेटवर्क्स नहीं आ रहे हैं, तो ऐसे में आज की वीडियो आपके लिए है। मैं आपको बताऊंगा इसका सॉल्यूशन। यहाँ पर तीन से चार कोड बताऊंगा, उनको अप्लाई करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो देख सकते हैं जैसा कि मेरे यहाँ पर नेटवर्क्स फुल आ चुके हैं। पहले मुझे नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम थी, मेरे टावर्स नहीं आते थे, या फिर आपके टावर्स कम आते हैं, या फिर बिल्कुल ही आपकी नेटवर्क में टावर्स नहीं आते आपकी सिम में, तो आपको ये वीडियो एंड तक देखना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। इसके लिए आपको कुछ कोड्स को डायल करना होगा। सबसे पहला कोड क्या है मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको अपने डायलर पैड में आना है। डायलर पैड में आने के बाद आपको यहाँ पर लिखना होगा star hash zero six hash. जैसे आप डायल करेंगे यहाँ पर आपके सामने I M E I number आपके मोबाइल का निकल कर आएगा। तो आपको यहाँ पर देखना है, अगर I M E I number आपके मोबाइल का यहाँ पर निकल कर ना आए तो आप समझ जाइएगा कि आपका I M E I number उड़ चुका है, आपके मोबाइल से डिलीट हो चुका है। तो उसके लिए आपको सिंपल सा काम करना है, आपके जो नियरेस्ट आपका जो सर्विस सेंटर होगा वहाँ पर जाकर आपको I M E I number फिर से डलवाना होगा अपने मोबाइल में, तो आपके नेटवर्क वगैरह फिर से आ जाएंगे आपकी सिम के अंदर। तो ये काम आपको ज़रूर से करना होगा, क्योंकि ये प्रॉब्लम आ जाती है आपका जब I M E I number जो है डिलीट हो जाता है आपके मोबाइल से। तो ये किसी भी रीज़न से हो सकता है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, I M E I number check कर लें ये कोड डालकर। तो उसके बाद आपको क्या करना है, सेकंड कोड आपको डायल करना होगा star hash star hash six four six six three, ये कोड है। और आगे आपको लिखना होगा हैश स्टार हैश और फिर से लिखना है स्टार। जैसे ही आप ये डायल करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से ये निकल कर आएंगी सेटिंग्स। अब यहाँ पर आपको सिम कार्ड को टेस्ट करना होगा। सिम कार्ड को कैसे टेस्ट करना है, थर्ड नंबर पे लिखा है सिम कार्ड टेस्ट, यहाँ पर आप लिखिएगा, क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने लिखा है सिम डिटेक्टेड पास, मतलब कि जो मेरी सिम है वो ख़राब नहीं है, यहाँ पर पास लिखा हुआ है। अगर आपकी सिम ख़राब होगी तो यहाँ पर फेल लिखा आएगा, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, यहाँ पर पास लिखा है या फेल। अगर फेल लिखा है तो आपकी सिम आपको चेंज कर लेनी है, क्योंकि आपकी सिम में प्रॉब्लम है। यहाँ से आपको सिम का पता चल जाएगा, अगर आपकी सिम ख़राब होगी तो फेल लिखा मिल जाएगा। तो वैसा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। वैसे आप यहाँ पर रीसेट लिख, रीटेस्ट लिखा हुआ है तो रीटेस्ट पर क्लिक करके तीन चार बार आप चेक कर सकते हैं, मे बी आपकी सिम यहाँ से चालू हो जाए, तो आप ये चेक कर सकते हैं आपकी सिम तो ख़राब नहीं है। यहाँ से आपका सिम का मालूम चल जाएगा। तो उसके बाद आपको एक कोड और डायल करना होगा अगर यहाँ से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है। डायलर पैड में आना है, यहाँ पर लिखना है star hash star hash four six three six hash star hash star. ये लिखने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से ये इन्फॉर्मेशन निकल कर आएंगी। आपके सामने फ़ोन इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ है तो इस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर स्क्रॉल करना है नीचे और यहाँ पर मोबाइल रेडियो टावर है, ये आपका बंद होगा। कुछ इस तरह से आपको बंद देखने को मिलेगा। अगर ये आपका बंद है तो ऊपर आपके नेटवर्क्स नहीं होंगे। सपोज कर लीजिए अगर आपका ये अनेबल है तो इसको आपको फिर से बंद करना है और फिर से चालू कर लेना है। आपको इसको बंद करके चालू करना है तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी गाइज, जैसे आप इसको अनेबल करेंगे तो। ये काम करने से आपके नेटवर्क रिफ्रेश होकर आ जाएंगे और आपका जो टावर मोबाइल रेडियो टावर है जो वो भी सही काम करने लगेगा, आपके नेटवर्क वगैरह अच्छे आने लगेंगे, मोबाइल के टावर्स अच्छे आने लगेंगे। सो गाइज़ यही दो तीन कोड हैं, इनको अप्लाई करेंगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। हो सके तो आप यहाँ से रिफ्रेश का ऑप्शन देखने को मिल रहा है आपको एस एम एस सी, तो रिफ्रेश आप क्लिक कर सकते हैं। कई बार रिफ्रेश करिएगा तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो गाइज़ बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love.